देखिए, साल का पहला सूर्य ग्रहण लग चुका है। खगोलीय घटना को ज्योतिर्विदों ने महाग्रहण का नाम दिया है और उनका तो ये मानना है कि सूर्य ग्रहण पर ऐसे कई महासंयोग बन रहे हैं जो आज से तकरीबन 900 साल से पहले बने थे। 25 साल के बाद ये पहला मौका अब लाइव आप देख पा रहे हैं। Jaipur की अगर हम बात करें तो यहाँ पर सूर्य ग्रहण साफ तस्वीरों में आप देख पा रहे हैं। हल्का सा अंधेरा छाया हुआ है। महाग्रहण का नाम इसे ज्योतिर्विदों ने दिया है। हालांकि कुछ जो ज्योतिष हैं उनका ये भी मानना है कि थोड़ी राहत इसके बाद मिल सकेगी, क्योंकि दिसंबर में जब सूर्य ग्रहण लगा था तो उसके बाद से corona का जो संकट है वो शुरू हो गया था। लेकिन आसार ये भी हैं कि शायद इसके बाद जो संकट है वो धीरे-धीरे कम होता दिखाई दे। सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण साल का ये है। 900 साल बाद ये महाग्रहण लगा है। Jaipur से लाइव तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं किस तरीके से हल्का सा अंधेरा आसमान में छाया हुआ है। ज्योतिर्विदों की अगर माने तो इस दौरान खाने पीने के लिए तो साफ तौर पे मना ही किया जाता है कि खाने की वस्तु का सेवन इस समय नहीं करना चाहिए और साथ ही पूजा पाठ को ज्यादा महत्वता देनी चाहिए, मंत्र जाप करने चाहिए, ऐसा माना जाता है। एक और अपडेट आपको ये दे दें कि हर समय बिरला तारामंडल जो है वहां पर सूर्य ग्रहण देखने की व्यवस्था की जाती है, इंतजामात किए जाते हैं। लोग काफी उत्साहित होते हैं, उन्हें देखना होता है कि किस प्रकार की जो आकाश में आकृति दिखाई देगी, किस प्रकार का सूर्य ग्रहण होगा। लेकिन इस बार क्योंकि corona संकट चल रहा है, हम सभी को पता है, तो corona काल के चलते इस बार ऐसी कोई व्यवस्था की नहीं गई है। दूरबीन के जरिए देखा जाता है बिरला तारामंडल में सूर्य ग्रहण को, लेकिन इस बार corona संकट के चलते इस प्रकार की कोई भी व्यवस्था नहीं की गई है। साफ तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। महाग्रहण ही ये है जो संयोग बना है। सभी की अलग-अलग मान्यताएं हैं। कुछ ज्योतिषाचार्यों का ये मानना है कि यह अशुभ होगा, हालांकि कुछ का ये भी कहना कि जिस प्रकार से दिसंबर में सूर्य ग्रहण लगा था उसके बाद से corona संकट की जो है शुरुआत हो गई और धीरे-धीरे आंकड़े आज हम सभी के सामने हैं किस तरीके से बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन हो सकता है, शायद ये हो सकता है कि इस सूर्य ग्रहण के बाद थोड़ी-थोड़ी राहत मिलना शुरू हो, क्योंकि एकदम से तो ये कम नहीं हो सकते जिस प्रकार से संक्रमण फैला हुआ है। लेकिन ऐसी मान्यताएं हैं।
लोगों का मानना है कि इस दौरान खाना पीना जो है वो विशेष तौर पर मना किया जाता है। लोग पहले से ही अपने जो गुरु होते हैं, पंडित होते हैं, जो उनके घर में लोग जिनको मानते हैं, उनसे पहले से ही जो गाइडलाइंस है वो ले लेते हैं कि किस प्रकार की सावधानियां बरतनी होंगी। अलग-अलग राशियों पर अलग-अलग प्रभाव भी पड़ता है सूर्य ग्रहण का, तो पहले से वो जान लेते हैं और उसके बाद में जो भी सावधानियां बरतने को उन्हें कहा जाता है अलग-अलग मान्यताओं के अनुसार वो लोग करते हैं। तो साल का सबसे बड़ा सूर्य ग्रहण ये है।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV News. साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।